Hello good morning dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में हमने कंप्यूटर की जो 21 प्रश्न से स्टार्ट करना है, जो कि आपको मैं ऑलरेडी बता दिया हूं कि ये सभी जो मैं क्वेश्चन लाऊंगा प्रीवियस ईयर के रेलवे के ही क्वेश्चन होंगे, जो कि आपको एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ऑलरेडी मैंने 20 क्वेश्चन आपको करा दिया था, अब 21 नंबर से आगे आज की वीडियो में कराएंगे। चलिए पहला जो क्वेश्चन है 21 नंबर, प्रकाश उत्सर्जक यानी कि डायोड, प्रकाश उत्सर्जक diode LED, light emission diode, full form याद रखिएगा। इलेक्ट्रॉनिकली उपकरणों में प्रयोग किया जाता है, जैसे टेलीविजन ये क्या छोड़ता है, तो मैंने आपको करा दिया था, दृश्य प्रकाश को छोड़ता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन 22 नंबर, 22 नंबर का क्वेश्चन है, नेटवेयर एक कंप्यूटर नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसे डॉट डॉट द्वारा विकसित किया गया है। AT&T, Sun micro systems या नोवेल को या अटारी को। तो देखिए जो नोवेल है यहाँ पे, नोवेल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेटवेयर एक कंप्यूटर नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम जिसे नोवेल द्वारा विकसित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैकेफ, मैकेफी, मैकेफी से क्वेश्चन है 23 नंबर, मैकेफी है बताइए, एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है या आउटपुट उपकरण है या कंप्यूटर उपकरण है। तो देखिए जो मैकेफी है ये एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है, मैकेफी एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं 24 नंबर, कंप्यूटर के संदर्भ में लैन यानी कि लैन का full form local area network होता है, क्या तात्पर्य है, तो अभी आपको बता दिया लोकल एरिया नेटवर्क होता है लैन का। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं 25 नंबर, 25 नंबर का क्वेश्चन है लैन का अर्थ क्या होता है। अभी आपने बताया लोकल एरिया नेटवर्क होता है, तो करेक्ट आंसर यहाँ भी 25 नंबर सेम क्वेश्चन है, 24 नंबर वाला है, कौन सा हो जाएगा, बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 26 नंबर, 26 नंबर का क्वेश्चन है निम्नलिखित में से नेटवर्क टोपोलॉजी में से किसकी संचरण गति उच्चतम होती है, लैन का, वैन का, मैन का या आपका दोनों लैन और वैन संचारण। तो देखिए निम्नलिखित नेटवर्क टोपोलॉजी में टोपोलॉजी से किसकी संचरण गति उच्चतम होता है, तो ये लैन जो होता है लोकल एरिया नेटवर्क में डाटा संचरण दर मैन एवं वैन की अपेक्षा अधिक होती है, ठीक है, लैन की उच्चतम होती है। क्योंकि मैन एवं वैन का आकार लैन की तुलना में अधिक होता है, इसलिए इनमें डाटा संचरण दर कम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 27 नंबर, दिया है W L A N, W A N का पूरा नाम क्या होता है, wireless local area network, wild local area network, wide light atmospheric nature या वायरलेस लोकल एरिया नोड। तो देखिए जो डब्ल्यू एल एन का पूरा नाम होता है ये वायरल बी ए ऑप्शन सही हो जाएगा, वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क होता है। डब्ल्यू एल एन यानी कि वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क में दो या अधिक उपकरण एक सीमित क्षेत्र जैसे घर, स्कूल में बेतार संचार माध्यम द्वारा जोड़ा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं 28 नंबर। 28 नंबर का क्वेश्चन आपके सामने हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। एमएस पावर पॉइंट में सभी स्लाइडों को फॉन्ट को दूसरे फॉन्ट में बदलने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कमांड दिया जाता है? एडिट फॉन्ट का, या टूल्स में फॉन्ट का, या आपका टूल्स में रिप्लेस फॉन्ट का, या फॉर्मेट में रिप्लेस फॉन्ट का। तो देखिए यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा एमएस पावर पॉइंट में सभी स्लाइडों में फॉन्ट को दूसरे फॉन्ट में बदलने के लिए फॉर्मेट प्लस रिप्लेस फॉन्ट का प्रयोग किया जाता है। एमएस पावर पॉइंट में सभी स्लाइडों के फॉन्ट को दूसरे फॉन्ट में बदलने के लिए फॉर्मेट रिप्लेस फॉन्ट कमांड प्रयोग किया जाता है। यह command MS power point 2016 version के लिए उपयुक्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं उनतीस नंबर। उनतीस नंबर का क्वेश्चन है, इंटरनेट की किस दिग्गज कंपनी तेलंगाना में ग्रामीण सेल्फ हेल्प ग्रुप यानी कि एसएचएस को सशक्त बनाने के लिए अपने उत्पादों का ऑनलाइन प्रचार करने के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम की शुरुआत की? अमेजन, फ्लिपकार्ट, फेसबुक या ट्विटर। तो देखिए यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो फेसबुक है। फेसबुक ने क्या किया, सितंबर 2015 में सोशल नेटवर्किंग कंपनी फेसबुक ने तेलंगाना में ग्रामीण सेल्फ हेल्प ग्रुप यानी कि एसएचजी को उनके उत्पादों का ऑनलाइन प्रचार करने में समर्थन बनाने के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम की शुरुआत की। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं तीस नंबर पे। तीस नंबर का क्वेश्चन है, भारतीय मूल के शिव अय्यादुरई यानी कि भारतीय मूल के शिव अय्यादुरई किसके आविष्कार से जुड़े हुए हैं? ईमेल से, इंटरनेट से, कीबोर्ड से या माउस से? तो देखिए जो अय्यादुरई जो है, शिव अय्यादुरई, ये जो जुड़े हैं ईमेल से जुड़े हुए हैं, ईमेल के आविष्कार से। भारतीय मूल के शिव अय्यादुरई ईमेल के आविष्कार से जुड़े हुए हैं। उनका दावा है कि 1970 के दशक में आखिर में उन्होंने ईमेल का आविष्कार किया था। हालांकि अर्पानेट जैसी संस्थाओं ने उनके दावे को खारिज करते हुए कहा कि ईमेल 1970 के दशक के में प्रारंभ से ही मौजूद था। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं इकतीस नंबर। इकतीस नंबर का क्वेश्चन है, आईपी पते यानी कि आईपी के बिंदु, आईपी के बिंदुसार, एक मिनट, आईपी पते यानी कि आईपी के बिंदुदार दशमलव प्रारूप में हर सेट को क्या कहा जाता है? सबनेट कहा जाता है, ऑक्टेट कहा जाता है, सबसेट कहा जाता है या आईपी सेट कहा जाता है? तो देखिए आईपी पते यानी कि आईपी के बिंदुदार दशमलव प्रारूप में हर सेट को ऑक्टेट कहा जाता है। करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। आईपी पते यानी कि आईपी के बिंदुदार दशमलव प्रारूप में हर सेट को ऑक्टेट या अष्टक कहा जाता है। ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि बिंदुदार दशमलव प्रारूप में प्रत्येक सेट एक आठ बिट्स की बाइनरी दस संख्या होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बत्तीस नंबर।
बत्तीस नंबर का क्वेश्चन है, फायरवॉल के संबंध में विषम कथन का पता लगाएं। ठीक है, तो विषम शब्द आपको पता लगाना है। पहले आपको ऑप्शन पढ़ना होगा। फायरवॉल एक सॉफ्टवेयर हो, हो सकता है, फायरवॉल एक हार्डवेयर हो सकता है, या फायरवॉल सॉफ्टवेयर हार्डवेयर का एक संयोजन हो सकता है, या फायरवॉल आग से कंप्यूटर की सुरक्षा करता है। तो देखिए फायरवॉल के संबंध में विषम कथन जो है ये फायरवॉल आग से कंप्यूटर की सुरक्षा करता है, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा क्योंकि ये विषम लग रहा है। देखिए फायरवॉल किसी निजी कंप्यूटर, एक मिनट फायरवॉल के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। फायरवॉल किसी निजी नेटवर्क या किसी एकल कंप्यूटर में सेध लगाने की कोशिश को रोकता है। या एक सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर हो सकता है या दोनों ही संयोजन हो सकता है। फायरवॉल मुख्यतः एक नेटवर्क सुरक्षा प्रणाली होती है जो इनकमिंग एवं आउटगोइंग ट्रैफिक की निगरानी एवं नियंत्रण करती है। ये आग से कंप्यूटर की सुरक्षा नहीं करती है। ठीक है, तो आपको पता चल गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं तैंतीस नंबर पे। दिया है माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन की स्थापना कब की गई थी? तो माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना जो की गई थी 1975 में किया गया था। माइक्रोसॉफ्ट कंप्यूटर की स्थापना 1975 में की गई थी। इसके संस्थापक बिल गेट्स एवं पॉल एलन थे। बिल गेट्स और पॉल एलन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं चौंतीस नंबर। दिया है विषम चुनिए। तो विषम इसमें क्या है? स्पाईवेयर, रूट किट्स या रैंसमवेयर या एंटीवायरस। तो देखिए एंटीवायरस है, इसमें क्या है सबसे विषम। क्यों विषम है? जो दिए गए विकल्पों में एंटीवायरस विषम है क्योंकि यह दुर्भावनापूर्ण परियोजना वाले प्रोग्राम की काट होती है, जबकि स्पाईवेयर, रूटकिट्स एवं रैंसमवेयर मेलवेयर की श्रेणी में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं पैंतीस नंबर। पैंतीस नंबर का क्वेश्चन है, एक एकीकृत परिपथ जिसे आईसी चिप भी कहा जाता है, एक एकीकृत परिपथ जिसे आईसी चिप भी कहा जाता है और एक छोटे प्लेट पर निर्मित इलेक्ट्रॉनिक परिपथों के एक समूह डॉट डॉट से बना होता है। ये किसका बना होता है आपको बताना है, कॉपर का, सिलिकॉन का, सिलिका का या क्रोमियम का। तो देखिए जो आईसी होता है ये सिलिकॉन का बना होता है। ठीक है, एकीकृत परिपथ जैसे आईसी चिप भी कहा जाता है, यह एक छोटी प्लेट पर निर्मित इलेक्ट्रॉनिक परिपथों का एक समूह है जो सिलिकॉन से बना होता है। ये अर्धचालक पदार्थ के अंदर बना हुआ इलेक्ट्रॉनिक परिपथ ही होता है जिसमें प्रतिरोध, संधारित्र आदि पैसिव कंपोनेंट के अलावा डायोड, ट्रांजिस्टर आदि अर्धचालक अवयव निर्मित किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं छत्तीस नंबर पे। छत्तीस नंबर का क्वेश्चन है, कंप्यूटर में इस्तेमाल होने वाला इंटीग्रेटेड सर्किट चिप्स बनाने में कौन सा रासायनिक तत्व टेट्रावायलेट उपधातु का इस्तेमाल किया जाता है? सोना का, चांदी का, सिलिकॉन का या कॉपर का? तो आपको अब भी मैंने बताया आईसी जो बना होता है किसका बना होता है, सिलिकॉन का बना होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं।
सैंतीस नंबर, एक डॉट डॉट एक यंत्र होता है जो डिजिटल जानकारी को एनकोड करने के लिए संकेत यानी कि सिग्नल सिग्नल मॉड्यूल करता है और संचारित जानकारी को डिकोड करने के लिए संकेत को डिमोडुलेटर करता है। आपके पास ऑप्शन है प्रिंटर, सीपीयू, कीबोर्ड या मॉडेम। तो देखिए यहाँ पे जो मॉडेम होता है, मॉडेम एक यंत्र होता है जो डिजिटल जानकारी को एनकोड करके नए संकेतों को मॉड्यूल करता है और संचारित जानकारी को डिकोड करने के लिए संकेत को डिमॉड्यूलेट करता है। करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, अड़तीस नंबर। अड़तीस नंबर का क्वेश्चन है, एक मिनट, अड़तीस नंबर का क्वेश्चन छूट गया है क्या? सॉरी, अड़तीस नंबर का क्वेश्चन छूट गया है। चलिए उनतालीस नंबर का क्वेश्चन को करते हैं। यहाँ पे आपके पास क्वेश्चन है, कितनी बिट्स एक बाइट के बराबर होती है? चार, आठ, बारह, बत्तीस। देखिए ये बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। कितनी बिट्स एक बाइट के बराबर, तो आठ बिट जो होती है एक बाइट के बराबर होता है। ठीक है, देखिए जो चार बिट, यहाँ पे कुछ व्याख्या देख लीजिए, जो आठ बिट होती है एक बाइट के बराबर, और चार बिट जो होता है एक निब्बल के बराबर होता है, और एक हज़ार चौबीस किलोबाइट जो होता है एक मेगाबाइट के बराबर होता है, और एक हज़ार चौबीस टेराबाइट जो होता है एक पेटाबाइट के बराबर होता है, एवं आठ बिट जो होता है एक बाइट के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, चालीस नंबर। चालीस नंबर का क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कंप्यूटर मेमोरी का सबसे बड़ा साइज कौन सा है? तो अब भी आपको मैंने बताया पेटाबाइट यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, और पेटाबाइट से भी अगर बड़ा होता है तो ये होता है येटाबाइट। ठीक है, चलिए आइए इसकी कुछ डिटेल फैक्ट मैं आपको बता दूं। तो विकल्पों में जो है कंप्यूटर मेमोरी का सबसे बड़ा साइज जो होगा यहाँ पे येटाबाइट होता है, और एक येटाबाइट में जो होता है एक जेटाबाइट के एक हज़ार चौबीस जेटाबाइट के बराबर होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं इकतालीस नंबर। चलिए कुछ डिटेल मैं आपको यहाँ पे बता दे रहा हूँ। देखिए यहाँ पे जो एक येटाबाइट होता है ये एक हज़ार चौबीस जेटाबाइट के बराबर होता है। एक जेटाबाइट किसके बराबर होता है? एक हज़ार चौबीस एक्साबाइट के बराबर होता है। एक एक्साबाइट किसके बराबर होता है? एक हज़ार चौबीस पेटाबाइट के बराबर होता है। और एक पेटाबाइट जो होता है एक हज़ार चौबीस टेराबाइट के बराबर होता है। और एक टीबी यानी कि एक टेराबाइट एक हज़ार चौबीस गीगाबाइट के बराबर होता है। तो ये स्क्रीनशॉट ले लीजिए जो कि एग्जाम के लिए काफी हेल्पफुल होने। चलिए यहाँ पे इकतालीस नंबर का क्वेश्चन, निम्नलिखित में छोटी इकाई की मेमोरी का नाम बताइए, येटाबाइट, जेटाबाइट, एक्साबाइट या टेराबाइट। तो देखिए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, टेराबाइट हो जाएगा। एक बार और रिवीजन मैं करवा दूं आपका। देखिए येटाबाइट, एक येटाबाइट बराबर एक हज़ार चौबीस जेटाबाइट, एक, एक जेटाबाइट बराबर एक हज़ार चौबीस एक्साबाइट, और एक एक्साबाइट बराबर एक हज़ार चौबीस पेटाबाइट, और एक पेटाबाइट बराबर एक हज़ार चौबीस टेराबाइट, और एक टेराबाइट बराबर एक हज़ार चौबीस गीगाबाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं बयालीस नंबर, बयालीस नंबर का क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी श्रेणी जो है पुणे में विकसित भारत की सर्वप्रथम सुपर कंप्यूटर श्रेणी है? विज्ञान, परम, धनुष या शक्ति। तो देखिए यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो परम है करेक्ट आंसर। परम जो है प्रगति संगणन विकास केंद्र पुणे द्वारा विकसित भारत की सर्वप्रथम सुपर कंप्यूटर श्रेणी है। इस श्रेणी का पहला सुपर कंप्यूटर परम 8000 था, जबकि नवीनतम परम ईशान सुपर कंप्यूटर है। इसकी संसाधन गति जो है 250 टी फ्लॉप्स है। ठीक है, तो इस प्रकार हमने आपको 42 क्वेश्चन कराए। अगले वीडियो में मैं लेकर आऊंगा इससे आगे का क्वेश्चन जो कि आपके कंप्यूटर से ही होगा, जो कि आपके एग्जाम के लिए प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन होंगे, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफी हेल्पफुल होगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर दीजिए। और आपको थोड़ा भी वीडियो अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा तो अपने स्टडी ग्रुप में और दोस्तों के साथ भी शेयर करें। Thanks for watching this video.